हेलो एवरीवन, देखिए आज हम लोग अपना जो ग्रामीण विकास दे रहे हैं वाला चैप्टर देख रहे हैं NCERT में, उसका सेकंड लेक्चर होगा ये, ठीक है। पहले वाले लेक्चर में हम लोगों ने देखा था कि साख मतलब क्रेडिट से संबंधित बैंक में लोन हो गया, किसानों को मिलने में क्या क्या समस्याएँ थी, क्यों ज़रूरत है, पहले क्या व्यवस्था थी, उसमें क्या सुधार हुए, वो हम लोगों ने पूरे डिटेल में देखा था। आज हम लोग देखेंगे कृषि विपणन व्यवस्था। विपणन क्या होता है? मार्केटिंग, ठीक है। जैसे देखिए विपणन, कृषि विपणन वह प्रक्रिया है जिससे देश भर में उत्पादित कृषि पदार्थों का संग्रहण, भंडारण, प्रसंस्करण, परिवहन, पैकेजिंग, वर्गीकरण और वितरण, मतलब ये जो पूरा है इसको विपणन व्यवस्था कहते हैं, मार्केटिंग कहते हैं, ठीक है। क्योंकि ये देखेंगे सब कुछ मार्केटिंग से ही चीज़ें जुड़ी हुई, तो इसको कहते हैं कृषि विपणन, ठीक है। अब देखिए क्या है इसमें, अब कह रहा है कि स्वतंत्रता पूर्वक व्यापारियों को अपना उत्पाद बेचते समय क्या होती थी, तो जैसे कि आप स्टार्टिंग में देखेंगे तो चीज़ें डिजिटल भी नहीं थी। अभी मान लीजिए जैसे डिजिटल तराजू आ गए, ऑनलाइन चीज़ें चेक की जा सकती, पहले तो वो सब चीज़ें नहीं थी ना। उसमें कह रहा है कि नाप तोल और फिर भाव में, बाज़ार में, इसमें बहुत सारी हेरा फेरी होती थी पहले, ठीक है। अब उसमें क्या है कि अब किसानों को क्या है कि कई चीज़ें मैटर करती हैं, बहुत छोटी चीज़ें हैं लेकिन आपको लिए समझेंगे तो बहुत बड़ी, जैसे कि देखिए इस टाइम समस्याएँ क्या हैं अगर देखेंगे तो किसानों को प्रचलित भावों का पता नहीं था, ठीक है। पहले पहले क्या होता था, जहाँ पे अपने लोकल मार्केट है वहाँ पे देख रहे हैं भाई यहाँ अच्छा लोकल मार्केट में ही यहाँ पे पता चल जाएगा, अच्छा यहाँ पे इतना है, इस व्यापारी का इतना इतना है, ये दाम दे रहे हैं, तो इनको मजबूरी में यही बेचना पड़ता था अपना सामान, ठीक है, कि भाई अच्छा दस लोग हैं तो दस ही लोग में। अभी क्या है, अभी आपने सुना होगा कि हाल ही में कुछ दिन पहले ई मंडी, ई मंडी कॉन्सेप्ट आया। अब इसमें क्या है कि किसान घर बैठे ये पता कर सकता है कि भाई इंडिया में इस मंडी में, इस स्टेट में उसके जो प्रोडक्ट मतलब आलू, गेहूँ, गन्ना जो भी है कि क्या दाम है, तो उसको जहाँ पे अच्छा भाव मिलेगा वो वहाँ पे जाके बेचेगा। तो ये एक समस्याएं पहले थी। दूसरी चीज़ क्या है कि आज भी ये समस्या है कि आप देखेंगे कोल्ड स्टोरेज, मतलब जो शीतगृह होते हैं, कोल्ड स्टोरेज का अभाव है। कोल्ड स्टोरेज का अभाव रहने से क्या है, देखिए अगर मान लीजिए कि कोई सब्जी या कोई भी फसल उत्पाद हो गया, वो आज पैदा, मान आल, आलू ले लीजिए, ठीक है, आलू का ही एग्जांपल ले लीजिए। आलू मान लीजिए पैदा हो रहा सीजन में, तो क्या होगा, सबके पास एक साथ पैदा होगा आलू सीजन में इंडिया में, है, तो उस टाइम क्या होगा, मार्केट में आलू की भरमार हो जाएगी। तो उससे ये होगा कि भाई मार्केट में दाम उसका बहुत कम हो जाएगा, क्योंकि जो चीज़ें बहुत बहुत बड़ी मात्रा पे उपस्थित हो जाएंगी तो उसका दाम घट जाएगा। तो सब मान लीजिए कि आप देखेंगे एक टाइम आता है कि आलू का दाम ऐसे ही दस रुपये, बीस, पंद्रह रुपये, सात रुपये ऐसे हो जाता है।
क्योंकि सबके पास उस टाइम प्रोडक्शन है। लेकिन अगर अच्छे कोल्ड स्टोरेज हो, प्रसिद्धि हो, कोई भी आलू के अलावा और भी सब्जियाँ आप देखेंगे तो उससे क्या उत्पादन हुआ, किसान ने उसको जाके कोल्ड स्टोरेज में रख लिया, फिर मार्केट में जब आलू का अभाव हुआ तो फिर वो मार्केट में निकालेगा और अच्छे दाम पे बेचेगा। कोई भी सब्जी मान लीजिए कि अगर मान लीजिए कि बहुत सी ऐसी सब्जियाँ होती हैं कि भाई आज उनको जो है तुरंत बेच, कुछ टाइम के लिए रखना पड़ेगा, क्यों, जैसे टमाटर हो गया, अगर उसको कोल्ड स्टोरेज में कुछ टाइम रखेंगे तो उसकी लाइफ जो है बढ़ जाती है, नहीं तो वो जल्दी ख़राब होने वाली चीज़ें हैं, उसको जो भी दाम मिलेगा ख़राब होने से पहले उसको मार्केट में बेचना पड़ेगा। इसलिए जो हमारे यहाँ जो ये है उत्पादन भंडार, मतलब कि कोल्ड स्टोरेज, आपने कॉन्सेप्ट सुना होगा कि हर जगह कम मात्रा में है, लेकिन इसके तरफ अभी प्रयास चल रहा है, तो इसको बढ़ाने की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है, ठीक है, क्योंकि कोल्ड स्टोरेज आपको किसानों की आमदनी में एक बहुत बड़ा इफेक्ट डालता है, ठीक है। चलिए, और देखिए आज भी आप देखेंगे कि लगभग क्या है, दस परसेंट से अधिक कृषि उत्पाद भंडा भंडारण सुविधाओं के अभाव के कारण क्या हो जाते हैं, नष्ट हो जाते हैं, ठीक है। क्योंकि भाई जो जैसे कि बहुत सी ऐसे आइटम होते हैं, सब्जियां हो गई, उनको बहुत लाइफ उनकी बहुत कम होती है, तो उसको कोल्ड स्टोरेज में रखने की आवश्यकता होती है, और अभाव की वजह से बहुत सारी नष्ट हो जाती हैं। तो यहाँ पे ये बात हो रही है, ठीक है। तो अभी भी ये समस्याएं बनी हुई हैं। अब देखिए निजी क्षेत्र और सरकार के बीच सामंजस्य बैठाने के लिए कभी सरकार को निजी क्षेत्र को इनवाइट करना पड़ता है, कभी निजी क्षेत्र जहाँ पे ज़्यादा डोमिनेंट है वहाँ पे सरकार का हस्तक्षेप करना पड़ता है, तो एक सामंजस्य बना के चलने की ज़रूरत है। अब देखिए, अब देखिए किसी में सुधार क्या, पहला कदम व्यवस्थित एवं पारदर्शी विपणन दशाओं का निर्माण करना, कि भाई जो भी मार्केटिंग व्यवस्था है, ठीक है, वो एक सिस्टम के थ्रू हो और उसमें पारदर्शिता हो, ठीक है, इसके निर्माण की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है। इस नीति को बहुत, बहुत दूर तक कृषक, देखिए कृषक और उपभोक्ता दोनों वर्गों को लाभान्वित हुए, क्योंकि अगर देखिए चीज़ें सिस्टम्स होंगी और पारदर्शी होंगी तो सबके लिए उसमें फ़ायदा है, चाहे कृषक हो, चाहे खरीदने वाला हो, चाहे बेचने वाला, सबके लिए होगी, ठीक है। और देखिए मंडियों को विकसित करने का आवश्यकता है, मंडियों का अभाव है कि जहाँ पे सब लोग मिलके एक मार्केटिंग एक व्यवस्था हो, वहाँ पे जाके प्रॉपर सिस्टम हो, वहाँ पे सब लोग अपने जो उत्पाद है बेच सकें, इन सब का आज भी बहुत ज़्यादा अभाव है। प्लस साथ में आप देखेंगे तो और भी जैसे कि अभी जो हमने क्या है कि सड़क हो गया, परिवहन हो गया, क्योंकि उनके लिए जैसे कि अभी हालांकि बहुत कम मात्रा में आपने देखा होगा, हाल में कुछ ट्रेनों में स्पेशल सब्जियों को ले जाने के लिए या इन सब पे स्पेशल कोचेज लगाए गए हैं, ठीक है। वो उसमें एयर कंडीशनर होते हैं जिससे कि वो सब्जियां बहुत कम टाइम में एक स्टेट से दूसरे स्टेट या एक जगह दूसरे जगह जा सकें और ख़राब ना हो। तो क्या है, सड़क परिवहन, रेल मार्ग, इन सब का अभी भी उतना नहीं है मात्रा में डेवलप है। तो वही कह रहे हैं कि गोदाम, शीतगृह, प्रसंस्करण इकाइयाँ के आधारित संरचनाओं का प्रभाव प्रावधान अभी किया जाना शेष है।
और क्योंकि अब देखिए दिनों के दिन क्या हो, मांग बढ़ती जा रही है, लेकिन अभी भी सरकार काम कर रही है, लेकिन इतनी ज़्यादा डिमांड है कि अभी वो पर, पर्याप्त नहीं हो पाई जितना भी सरकार ने किया। अब क्या रहा है कि तीसरे उपाय में सरकारी विपणन, ठीक है, कि जो सरकार भी बहुत सी चीज़ें खरीदती है ना, जैसे एमएसपी आपने देखा होगा, ठीक है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस पे द्वारा किसानों को अपने उत्पादों को उचित मूल्य सुलभ कराना है, ठीक है। अब जैसे कि एमएसपी जो सरकार देती है उसको एक उचित तरीके से मैक्सिमम फसलों पे एक गारंटी के साथ दी जानी चाहिए। साथ ही में सरकार को क्या करना चाहिए कि सहकारी समितियाँ होती हैं, जैसे कि सहकारी में क्या होता है कि कई लोग आपस में मिल के कुछ नई चीज़ें स्टार्ट करते हैं, जैसे दुग्ध उत्पादन है, ठीक है। दुग्ध उत्पादन में क्या है कि सरकार इतने बड़े मात्रा में अगर नहीं कर पा रही तो सहकारी समितियों को बढ़ावा देना चाहिए, उनको कुछ रियायतें देनी चाहिए, इनिशिएटिव देना चाहिए। अब जैसे गुजरात में आप देखेंगे, गुजरात में क्या है कि जो आनंद करके है, पूरी सहकारी समितियों के थ्रू पूरे दुग्ध उत्पादन का सबसे बड़ा सहकारी समिति है, और उसमें सरकार का अब इस इनिशिएटिव है, मतलब सपोर्ट तो है ही थोड़ा, और साथ में सबके आजीविका का एक बहुत बड़ा स्रोत है। जैसे कि एक बनता आपने देखा होगा लिज्जत पापड़ आता होगा, लिज्जत पापड़ क्या होती है, वहाँ कुछ महिलाओं के थ्रू केवल वो डेवलप किया जाता है, उसमें कुछ महिलाएँ मिलकर उन्होंने एक सहकारी समिति के टाइप में बना के और उन्होंने प्रोडक्शन स्टार्ट किया। तो ऐसे कुछ इनिशिएटिव को सरकार को बढ़ावा देना चाहिए। प्लस देखिए सरकार के लिए क्या करना चाहिए, सरकार को वही है कि एमएसपी वाली जो बात हुई थी, ठीक है, कि एमएसपी में और चीज़ें बढ़ानी चाहिए। अच्छा आप बताइए कि जो गन्ने के लिए या एमएसपी किसकी रिकमेंडेशन पे जारी किया जाता है, प्लस गन्ने के लिए क्या होता है, गन्ने की एमएसपी होती है या नहीं होती है, ठीक है। आपको ये होमवर्क है, आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो ये चीज़ें वही एमएसपी वाली बात हो रही है। प्लस इसमें कह रहा है कि अभी जो हम लोगों ने देखिए बहुत सी चीज़ें यहाँ पे इसलिए वो छोड़ रहे हैं क्योंकि हम लोगों ने ऊपर वाले चैप्टर में डिस्कस कर चुके हैं उसको। अब जैसे कह रहा है कि भाई यहाँ पे क्या कह रहा है कि बैंकिंग के थ्रू, बैंकिंग में क्या है कि यार सरकार को सबसे सिंपल सी चीज़ है कि किसानों को कुछ सब्सिडी दी जानी चाहिए चीज़ों पे, प्लस साथ ही उनको जो ऋण लेने की व्यवस्था है, हम लोगों ने पिछले वाले चैप्टर में देखा था कि उनको ऋण लेने वाले क्या नाम समस्याएँ कितनी आ रही हैं, बैंक के थ्रू भी अगर चीज़ें आसान हुई तो उसमें भी क्या-क्या समस्याएँ हैं, तो उन सबको ईजी करना चाहिए कि ईजी ईजिली प्रोसेस के थ्रू किसानों को ऋण उपलब्ध हो सके, ठीक है। प्लस देखिए अगर जैसे वैश्वीकरण का प्रभाव पड़ा तो आदमी क्या करता है, सरकार को बहुत अच्छे अच्छे जैसे कि वो क्या नाम प्रसंस्करण उद्योग बैठाना चाहिए। प्रसंस्करण उद्योग क्या होता है, प्रसंस्करण उद्योग में आप देखेंगे कि जैसे कि टमाटर है, किसी एरिया में बहुत ज़्यादा वहाँ पे टमाटर का प्रोडक्शन होता है, तो प्रसंस्करण इकाई अगर यहाँ पे एक लगा दी जाएगी तो क्या हुआ, टमाटर बहुत जल्दी ख़राब होने वाली चीज़ें, ठीक है। तो प्रसंस्करण इकाई बनने से टमाटर को आप सीधे उसकी चटनी या फिर वो केचप ये सब बना के उसको प्रोसेस करके उसको आप इंडिया के मार्केट में बेच सकते हैं, प्लस उसको फॉरेन या विदेशी मार्केट में भी बेच सकते हैं। तो ऐसे कुछ इनिशिएटिव सरकार को बढ़ावा देने चाहिए, ठीक है। अब इसमें आपको जब पूछेगा कि कृषि संबंधी समस्याएं उसमें सुधार क्या किया जा सकता है, तो आप ये सब चीज़ें वहाँ पे लिख सकते हैं, ठीक है।
देखिए, कह रहे हैं कि वैकल्पिक क्रय विक्रय माध्यमों के प्रादुर्भाव, मतलब इसमें बहुत सी जगह ऐसा कहा जा रहा है कि अगर किसान स्वयं ही उपभोक्ता को अपना उत्पाद बेचे तो उससे अधिक आय प्राप्त हो सकती है। जैसे कई जगह एग्जाम्पल दिया गया कि अगर अच्छी मंडियाँ, अच्छी जो विपणन व्यवस्था, मार्केटिंग ये सब उपलब्ध करा दी जाए, सरकार खुद खरीद के ना बेचे, अगर डायरेक्ट जो किसानों के लिए सुविधाएँ दे दी जाए तो उससे किसानों को ज़्यादा फायदा होता है। जैसे यहाँ पे देखिए कुछ मंडियों के नाम दिए गए, वहाँ पे कुछ ये चीज़ें लागू की गई तो वहाँ पे किसानों की आय में बढ़ोतरी हुई है। अभी देखिए जो किसान बिल आया था जिसको बाद में सरकार ने वापस ले लिया, उसमें भी मंडियों से संबंधित, मंडियों सुधार संबंधित कुछ चीज़ें इनिशिएटिव अपनाई गई थी। ठीक है, अब देखिए क्या कह रहा है कि त्वरित मतलब फास्ट फूड बनाने वाली कंपनियाँ भी अब किसानों के साथ कृषि उत्पाद की खेती के लिए उत्पादों से अनुबंध करा रही हैं। देखिए इसमें क्या होता है कि आपने जैसे कि चिप्स बनाने हैं, ठीक है, लेज या किसी का चिप्स आता है ना, आपने देखा होगा, चिप्स बनाने वाली क्या कंपनियाँ करती हैं, वो किसानों से डायरेक्ट कॉन्ट्रैक्ट करती हैं। कॉन्ट्रैक्ट करती हैं, उसमें क्या करती हैं कि वो उनको एक अच्छे किस्म के आलू, कृषि के जैसे आलू के बीज वो उपलब्ध करा देती हैं किसानों को। एक सीमित एरिया में किसानों से कॉन्ट्रैक्ट कर लेती हैं कि आपका हम आलू उपलब्ध कराएँगे या बीज उपलब्ध कराएँगे, आप उसमें क्या उर्वरक डालनी है, क्या चीज़ें प्रोसेस करनी है, उसमें हम पूरा आपको देंगे, आपको बस उत्पादन करना है और उत्पादन के बाद आप इस पूरे जो माल है, जो भी प्रोडक्शन होगा, आप हमें बेचेंगे, वो फिर खरीद लेती हैं। जैसे कि लेस जो चिप्स वाले वो हिमाचल प्रदेश में बहुत जगह क्या करती हैं कि वो आलू के बीज और फिर खाद ये सब उपलब्ध कराने के बाद किसानों को कांटेक्ट करके फिर उत्पाद को वही खरीदती हैं। तो ऐसे कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग को भी बढ़ावा दिया जा सकता है किसानों की आय जो है बढ़ाने के लिए। साथ में क्या है, अगर ये कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग हो रही है तो इसमें क्या है, इसके लिए एक अच्छे रूल रेगुलेशन होने चाहिए जिससे कि ना कंपनी को लॉस हो ना किसानों को लॉस हो, दोनों के लिए हितों को ध्यान में रखा जाना चाहिए। अब से पूर्व निर्धारित जो माल होता है उसमें वही बात हो रही है कि भाई पहले से अगर चीज़ें को डिसाइड हो जाएगा तो उसमें किसानों को जोखिम और इन सबको निवारण करने के लिए वही रूल रेगुलेशन होगा तो वो चीज़ें ज़्यादा सही होंगी। ठीक है, अब क्या कह रहे हैं कि अब यहाँ पे कह रहा है कि भाई अब देखिए ये आपको लिए क्वेश्चन है कि बताइए आप कमेंट बॉक्स में क्या इन सब प्रोसेस से किसानों की आ, मतलब बड़े किसानों की आय में तो ज़ाहिर सी बढ़ोतरी होगी, लेकिन छोटे किसानों के में भी बढ़ोतरी हो सकती है उनके आय में, क्या ठीक है। ठीक है, आपको ये बताना है कि ज़ाहिर सी बात है, देखिए इसको हम लोग छोटा-छोटा इसलिए लेक्चर करके ला रहे हैं कि आपको क्या करना है कि एक एक दो दो टॉपिक बस इसको डेली जैसे जब जब वीडियो आती है आपको देखते चलना है। प्लस साथ में आप अगर करंट अफेयर पढ़ रहे हैं, ठीक है, इकोनॉमिक्स वाला जैसे करंट अफेयर पढ़ रहे हैं, तो आपको बस क्या करना है, चीज़ें उससे लिंक करते हुए चलनी, ठीक है। और आप इसको धीरे धीरे कई बार देखते हैं तो आपका बेसिक जो कॉन्सेप्ट है ना वो क्लियर होता चलेगा, वो डेवलप होगा धीरे धीरे आप इस वीडियो को देखेंगे। इसीलिए इसको छोटे छोटे वीडियो में ला रहे हैं। कोशिश करेंगे कि नेक्स्ट जो हमारी वीडियो है उसमें क्या करेंगे, हम इस पूरे चैप्टर को ख़त्म करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। अब जैसे कि ये इजी चैप्टर है, जैसे कि उत्पादन गतिविधियों का विधि विविधीकरण, इसमें हम लोग देखेंगे नेक्स्ट लेक्चर से देखेंगे कि भाई विविधीकरण क्यों आवश्यक है। कि जाहिर सी बात है कि केवल किसान, अगर देखिए कृषि भारत में क्या है कि मौसम का जुआ कही जाती है, अगर केवल कृषि पे निर्भर रहेंगे तो उनको जो है वो सस्टेबल इकोनॉमिक नहीं डेवलप हो पाएगी, या कह सकते सतत जो उनके पास निरंतर आय आती रहे वो नहीं हो। तो विविधीकरण मतलब कि डिफरेंट लाने के लिए क्या हुआ, उनको पशुपालन के लिए तरफ डेयरी उद्योग को बढ़ावा देना पड़ेगा। अब जैसे कि सरकार बहुत बढ़ावा देती है शहद उत्पादन इन सबको, तो क्या वो पूरा प्रोसेस है उसको लोग समझेंगे, और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ से क्वेश्चन डायरेक्ट मेंस में आए हैं, ठीक है। तो हम लोग कोशिश करेंगे कि यहाँ नेक्स्ट लेक्चर में, क्योंकि एक ये लंबा टॉपिक है पूरा, तो नेक्स्ट में पूरा इसको ख़त्म करके इससे रिलेटेड जो मेंस में क्वेश्चन है उसको हम लोग डिस्कस कर लें, ठीक है। क्योंकि ये लंबा है तो उसमें नेक्स्ट लेक्चर से स्टार्ट करेंगे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।